हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं जीवन की पाठशाला, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज हम आपको बताएंगे भाग्यशाली कौन है, भाग्यशालिता किसे कहते हैं। अक्सर कहते सुनते मिल जाते हैं लोग, आपके भी इर्द गिर्द मिल जाते होंगे, हमारे भी इर्द गिर्द मिल जाते हैं कि हम बहुत अभागे हैं, हमारा भाग्य साथ नहीं देता, हम परेशान रहते हैं, जो काम करने जाओ सब बिगड़ जाता है, ऐसा वैसा तमाम तरह से लोग खुद को अभागा कोसते हैं। ये भाग्यशाली लकी किसे कहते हैं? यदा कदा हम देखते हैं कि उनके भी मुख से किस्मत और भाग्य लक सुनने को मिल जाता है, जो ज्योतिष शास्त्र पर भी विश्वास नहीं करते हैं। खैर, विश्वास करना ना करना वो विषय अलग है, मैं उस विषय पर कुछ भी नहीं बोलूंगा। लेकिन आज हम आपको बता देंगे कि आप कितने बड़े भाग्यशाली हैं। एक बार इस पर हमने और किसी और कार्यक्रम में हमने इस विषय को थोड़ा सा छेड़ा था, आज हम पूरा यही विषय लेकर आ गए हैं। आप कितने बड़े भाग्यशाली हैं, आज मैं स्वयं आपको रियलाइज करवा दूंगा। आपको आभास हो जाएगा कि यकीनन क्या सच में आप भाग्यशाली हैं या नहीं हैं। हैं तो कितने भाग्यशाली हैं। कैटेगराइज कर सकते हैं आप उसको, स्टेप बाय स्टेप समझ सकते हैं, उसको तुलनात्मक दृष्टिकोण से समझ सकते हैं। हर एक चीज हम आपको बताएंगे भाग्यशालिता का पराकाष्ठा। नंबर एक, आप बहुत बड़े भाग्यशाली हैं अगर आप आज जीवित हैं। हम्म, आप इस मानव योनि में आ गए, आप जीवित हैं, सांस ले रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं, हमें समझ रहे हैं, मतलब तीन इंद्रियां आपकी काम कर रही हैं। आप बहुत बड़े भाग्यशाली हैं।
बहुत बड़े भाग्यशाली हैं आप। नंबर दो, आप जीवित हैं, पहली भाग्यशालिता। नंबर दो, आपके सभी अंग सही सलामत हैं तो भी आप बहुत बड़े भाग्यशाली हैं। सारे अंग काम कर रहे हैं, हाथ भी काम कर रहा है, मुख भी काम कर रहा है, खा ले रहे हैं, पचा रहे हैं, मलमूत्र का विसर्जन हो रहा है, सांस ले, मतलब सब काम कर रहे हैं अंग सारे, तो आप बहुत बड़े भाग्यशाली हैं। भाग्यशालिता नंबर तीन, आप पागल नहीं हैं, आप मूर्ख नहीं हैं, आपका दिमाग भी अगर काम करता है तो यह भी आपके भाग्यशाली होने का लक्षण है। अंग सभी काम करें और दिमागवे न चले तो आप भाग्यशाली नहीं कहे जा सकते, क्योंकि आप उन अंगों का इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। आप भाग्यशाली हैं अगर आपके सर पर छत है, आपके तन पर वस्त्र है, आपके उदर में अन्न है, आपके पेट में अन्न है, आप भाग्यशाली हैं, आप हैं भाग्यशाली। आपके दरवाजे पर कोई पैसा मांगने, अपना पैसा मांगने नहीं मांग आता, आप महाभाग्यशाली हैं। नहीं तो सुबह सुबह फोन पे घंटी बज गई या दरवाजा आके नॉक करता है, भैया हमारा पैसा दे दी हो, आपने उधार लिया था, आप लौटा नहीं पा रहे हैं, आपके पास तगादेदार आ रहे हैं, तो इसका मतलब आप भाग्यशाली नहीं हैं। आप भाग्यशाली हैं अगर आपके माता-पिता आपके साथ रह रहे हैं। सूर्य और चंद्रमा का सम्यक कॉम्बिनेशन अगर आपके इर्द गिर्द है तो आप इस ब्रह्मांड के सबसे बड़े भाग्यशाली हैं। तब हल्के में लिए थे क्या? नो, not at all. माता पिता का साथ रहना ये परम भाग्यशालिताओं में से एक कहा जा सकता है और निस्संदेह आप उस श्रेणी में अपने आप को ले आएं अगर आपके माता पिता आपके साथ रह रहे हैं। अलग विषय है कि अब आप उनको कैसे रखते हैं, वो कैसे रहते हैं, वो सब विषय अलग हैं, मैं उससे मतलब नहीं रखता हूं। यहाँ सिर्फ एक बात, अगर वो आपके साथ हैं तो आप भाग्यशाली हैं।
आप भाग्यशाली हैं क्योंकि आप भारतवर्ष में जन्म लिए हैं। आप इस भारत में अगर आप पैदा हुए हैं तो आप बहुत भाग्यशाली हैं। और ऐसे लोग जो धर्मनगरियों में भी पैदा हुए हैं वो लोग और भाग्यशाली हैं। जैसे हम ठाकुर जी की कृपा से हम अयोध्यावासी हैं, हम अयोध्या की तलहटी, हम, हम टांडा में पैदा हुए हैं, टांडा अम्बेडकर नगर जो अकबरपुर जिला अम्बेडकर नगर बना है। मैं बिल्कुल श्री राम के सानिध्य में आया। जो मथुरा काशी यहाँ सब जगहों पर, उज्जैन वगैरह, हरिद्वार वगैरह, धर्मनगरियाँ जो हैं, पवित्र क्षेत्र जो है, वहाँ सब अगर आपने जन्म पाया तो आप और भी ज़्यादा भाग्यशाली हैं, आप और भी ज़्यादा शुभ हैं आपके लिए, ये और भी ज़्यादा शुभ है। तो मेरे मित्रों, अब आज के बाद आपको यह कहने समझने की आवश्यकता नहीं है कि आप कितने भाग्यशाली हैं। इसी में से आप वर्गीकरण कर लीजिएगा कि आप कितने भाग्यशाली हैं, आप कितने भाग्यशाली हैं, यहीं से आप कैटेगराइज कर लीजिएगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके लिए, और उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग परम भाग्यशाली अपने आप को इसी के अनुसार महसूस करेंगे। और हम और भी ज़्यादा भाग्यशाली हैं क्योंकि हमारा परिवार, यूट्यूब परिवार 7,11,000 को क्रॉस कर चुका है। हम बहुत जल्द 1 मिलियन होने जा रहे हैं, जिसका जश्न हम अभी से आंतरिक रूप से मनाने लग गए हैं। और जब 1 मिलियन हो जाएंगे तो हम कोशिश करेंगे कुछ जश्न एक साथ मनाया जाए। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबकी इस प्यार के लिए। ये दिव्यता, ये प्यार यूं ही हमारे साथ बनाए रखिएगा। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। आइए अब आज के विषय पर हम आते हैं। आपका पैसा अगर कहीं रुक गया है, फंस गया है, आपका धन कोई लेकर बैठ गया, बहुत मांगने पर भी दे नहीं रहा है, तो आज हम आपको किचन पिटारा में बताएंगे कि कैसे आपका रुका धन आप तक आए। लेकिन पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि, चंद्रमा मेष राशि में, नक्षत्र अश्विनी, योग आज का आयुष्मान रहेगा। तदनुसार दिनांक 14 मई सन 2018 दिन सोमवार। राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक। ये अशुभ समय होता है, इसमें कोई भी नया और शुभ काम नहीं किया जाता, अन्यथा काम बिगड़ जाते हैं।
गुलिक काल दोपहर एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक, इसमें जो चाहे कर सकते हैं, हर एक काम आपके बन जाएंगे और काम बनते ही जाते हैं। ग्रहों की बात कर लेते हैं तो सूर्य, बुध, चंद्रमा मेष में एक साथ, शुक्र वृषभ राशि में, राहु कर्क में, बृहस्पति तुला में, शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर में। इन्हीं ग्रहों पर आधारित आपके आज के पूरे दिन का हाल। और ऐसे लोग जो 14 मई को पैदा हुए हैं, जिनका आज Happy Birthday है, उनका पूरा जीवन कैसा रहेगा एक साल तक, शिक्षा से लेके सब कुछ, ये भी आज हम आपको बस थोड़ी देर में बताएंगे। पहले लेकिन जानते हैं पूरे दिन का हाल, आज की सबसे सटीक भविष्यवाणी। चलिए, मेष राशि, बहुत अच्छा दिन रहेगा आज। पूरा दिन आप चैतन्य रहेंगे, पूरे दिन आप खुश रहेंगे, पूरे दिन आप हैप्पी रहेंगे। किसी तरह की कोई दिक्कत आपको महसूस नहीं होगी। हो सकता है कार्य क्षेत्र में आपको प्रमोशन मिले, बॉस आपसे प्रसन्न रहे, आपको कुछ व्यापारिक यात्रा पर भेजा जा सकता है, कुछ ऑफिशियल काम के लिए आपको मनोनीत किया जा सकता है। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य प्रतिशत बावन। वृषभ राशि, कुछ उठापटक भरा दिन आज रहेगा, स्वास्थ्य से प्रभावित रहेंगे, परिवार में विघटनकारी स्थिति आ सकती है, थोड़ा सा नोक झोंक स्थिति अचानक से गड़बड़ हो सकती है। आज वृषभ राशि वाले लंबी यात्रा ना करें तो बेहतर रहेगा। चंद्रमा की स्थिति आपके द्वादश में है, थोड़ा सा नुकसान, पेट की दिक्कत, चोट चपेट की संभावना बन सकती है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत इकसठ। मिथुन राशि, किसी विषय को लेकर के आप आज दोहरी मानसिकता बना लेंगे, सही निर्णय ले नहीं पाएंगे। एक काम करिएगा, किसी दोस्त से पूछ लीजिएगा, ऐसा दोस्त जो आपके घर के पूरब रहता हो, जरूर आपको फायदा होगा, आपको एक अलग तरह का लाभ दिखने लग जाएगा। मिथुन राशि वालों के लिए यात्रा लाभदायक रहेगी, आज दिन अच्छा रहेगा। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत सड़सठ। कर्क राशि, परिवार में मन आज नहीं लगेगा, आज उचाट उचाट सा फील करेंगे। कोई आपका दिल आज दुखा सकता है, जिसकी वजह से दिन आपका अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज कर्क राशि वालों के लिए बहुत सोच समझकर पर्सनल डिसीजन लेना होगा, नहीं तो स्थिति आपकी बहुत बिगड़ सकती है। अगर आपकी मून साइन कर्क है तो सावधान रहिएगा, आपका धन कोई हड़प सकता है, आप चीट हो सकते हैं। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। सिंह राशि, सरकारी नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं। आज कार्य क्षेत्र में प्रमोशन होगा, आपका रुका धन आज वापस आएगा। घर में नया मेहमान आ सकता है, किलकारी गूंज सकती है, शादी तय हो सकती है। आज धन आपका बढ़ेगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत तिरसठ, सिक्सटी थ्री। कन्या राशि, स्वास्थ्य में आज दिक्कत रहेगी। बच्चे जो हैं 18-20 साल तक के कन्या राशि के, उनको अपने हेल्थ पे बहुत ध्यान देना होगा। आज शिक्षा में मन कम लगेगा, मन आज चंचल रहेगा। आज प्रपोजल ठुकराया जा सकता है, सोच समझकर प्रपोज करिएगा। यात्रा सुखद रहेगी, आरामदायक रहेगी। धन के लिए आज मेहनत ज़्यादा करना पड़ सकता है। दोपहर साढ़े चार बजे के बाद कोई आपको धोखा दे सकता है। गुलाबी रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, एक अलग तरह की दुनिया आज अपनी आप क्रिएट करेंगे। उस दुनिया में किसी की एंट्री भी नहीं होने देंगे। मतलब ये कि आज बहुत खालीपन और अकेलापन आपको काटेगा। नौकरी के लिए संघर्ष करना पड़ सकता है। आज का इंटरव्यू संतोषजनक नहीं रहेगा। सोच समझ करके निर्णय लीजिएगा, खास तौर पर प्रोफेशनल डिसीजन बहुत विचार करके। आज पर्सनल मैटर पर अपनी मन की बात ना साझा करें तो बेहतर होगा। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पैंसठ। वृश्चिक राशि, क्रोध की अधिकता कार्यक्षेत्र में आज परेशान कर सकता है। बॉस की निगाह में आप खटक सकते हैं। आज वृश्चिक राशि वालों को पर्सनल मैटर पर भी बड़े निर्णय नहीं लेने हैं। धन के लिए आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करना पड़ सकता है। माता के स्वास्थ्य की चिंता आपको परेशान कर सकती है। आज जमीन जायदाद के निर्णयों में भी बहुत सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। ग्रे कलर शुभ, साठ प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। विदेश जाने का ख्वाब पूरा हो सकता है। आज धनु राशि वालों के लिए एक सही समय पर सही निर्णय बेहद कामगर साबित होगा। किसी महिला मित्र की मदद से कोई बहुत बड़ा पेंडिंग काम पूरा हो जाएगा। पिता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज संतान आपके वश में रहेगा। नीला रंग शुभ, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, व्यापारिक दृष्टिकोण से बेहद उन्नतशील दिन रहेगा। धन के लिए मेहनत नहीं करना है। कुछ बहुत बड़ा आप करने जा रहे हैं और वही आपके लिए बेहद शुभ होगा। आज मकर राशि वालों के लिए अद्भुत समय रहेगा। परीक्षा में आप उत्तीर्ण हो जाएंगे, मित्र की आपको मदद मिलेगी। आज नया प्रेम संबंध स्टैब्लिश होगा। शादी का मैटर टाल दीजिए तो बेहतर रहेगा। काला रंग शुभ, उनसठ प्रतिशत का भाग्य। कुंभ राशि, व्यापारिक दृष्टिकोण से समय उत्तम है। आर्थिक रूप से मजबूती रहेगी। शेयर सट्टा में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा। कुंभ राशि वालों के लिए लंबी यात्रा लाभदायक रहेगी। पर्सनल मैटर पर भी आज थोड़ा सा उठापटक देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आपका निर्णय शाम तक किसी की निगाहों में खटके और वो निर्णय आपको वापस लेना पड़ जाए। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मीन राशि, पिछला किया धरा आज वापस आ सकता है।
सामने आ सकता है, एकदम से आप परेशान हो सकते हैं। किसी मित्र के कारण शर्मिंदा होना पड़ सकता है। आज ब्रेकअप की संभावना है, लव लाइफ फिनिश हो सकती है। आज का दिन अनुकूल नहीं कहा जा सकता। कोई बहुत करीबी आज डीपली चीट करने की फिराक में है और आप चीट हो जाएंगे, ये भी मैं कंफर्म कर रहा हूँ। यात्रा आज अवॉइड करिएगा, बड़े डिसीजंस टाल दीजिएगा, बेहतर रहेगा। शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत 50। तो ये तो रहा आज के आपके पूरे दिन का हाल मेष से लेकर मीन तक। आगे हम बताने वाले हैं कि अगर आपका पैसा, आप ही का पैसा फंस गया है, जिसकी वजह से आप आज शर्मिंदा हैं, कर्ज में हैं, आप अपना धन यूज नहीं कर पा रहे, कोई उस पर हड़प लिया है, कोई उस पर कुंडली मार के बैठ गया है, तो ऐसा क्या उपाय किया जाए पैसा निकल आए। बताएंगे कैसे निकले रुका धन। पहले जान लेते हैं आज का आपका भाग्याक्षर। मेष व अक्षर वृषभता, मिथुन प अक्षर कर्क, ब सिंहाक्षर कन्या, जा तुला म अक्षर वृश्चिक, या धनु च अक्षर मकर, था कुंभ श अक्षर और मीन छोटा ऊ। ये आपका अपना खास भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना है। अपने पास पॉकेट में कहीं पर भी रख लेना है, मोबाइल कवर में रख लीजिए, मोबाइल भी आप हमेशा यूज़ करते हैं। अगले दिन जब दूसरा अक्षर मिले तो पहले वाला एक दिन, मतलब आज वाला, दो भागों में करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। बस यही करना है। अब बारी आ गई है आज के सक्सेस की का। आज की सक्सेस की आइए जानते हैं। दाहिने हाथ की छोटी उंगली पर इसमें एक छोटा सा काजल का टीका लगाकर और फिर अपना काम करिए। टीका मिट जाएगा, कहीं काम वाम करने में तो डरिएगा मत, उतना ही बहुत है। चलिए बारी आ गई है अब जानने की ऐसे लोगों की जिनका आज दिनांक 14 मई को बर्थडे है। आइए जानते हैं।
Happy birthday To you.
बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयां आपके Happy Birthday की। ईश्वर आपको हमेशा ऐसे ही खुश रखे, प्रसन्न रखे, स्वस्थ रखे, कामयाब रखे। आपको पता है कि नक्षत्र 27 मीडिया पर आपको जानकारी मिलती है। अगर आप आज पैदा हुए हैं, हर दिन हम बताते हैं उस दिन पैदा हुए लोगों के लिए उनकी शिक्षा, उनका व्यापार, उनकी लव लाइफ, उनकी मैरिड लाइफ, उनकी वेल्थ लाइफ, उनकी नौकरी की लाइफ, उनकी हर एक लाइफ के बारे में। और अगर आज दिनांक 14 मई को आपका मैरिज एनिवर्सरी है, विवाह का वर्षगांठ है, तो पूरे साल मोहब्बत ताज़ी रहे, क्या करें, ये सारी जानकारी हम देते हैं। लेकिन आइए पहले बात कर लेते हैं आज पैदा हुए लोगों के लिए, ऐसे लोग जो विद्यार्थी हैं। बहुत आशंकाओं में जिएंगे आप। अश्विनी नक्षत्र का स्वामी केतु, केतु की दशा में आज का सूर्योदय, मतलब आपके इस वर्षफल का स्वामी हो गया केतु एक तरह से। तो बहुत सारी आशंकाएं आपको शिक्षा को लेकर के रहेंगी आपके मन में। एक आशंका ये होती है कि किताब खोले, सब आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, इसलिए अब किताब नहीं खोलेंगे क्योंकि खोलते ही लगता है कि सब आता है। और जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तो पेपर देखते ही कुछ याद ही नहीं आता। तो ये भी एक शक है कि हमें लगता है कि हमें सब आता है। ऐसा होता है केतु। आप अपनी शिक्षा में कुछ इसी तरह का व्यवहार रखेंगे, फिर भी खींच तान करके करीब 60-70% तक तो आप ले आएंगे और शिक्षा आपकी पूर्णता की तरफ बढ़ जाएगी। अगर आप विदेश से संबंध जोड़कर कुछ शिक्षा के लिए विचार किए थे, वो भी कर सकते हैं, उसमें भी दिक्कत नहीं आएगी। और अगर शिक्षा का कोई भी एग्ज़ाम देते हैं, पास तो हो ही जाएंगे, परसेंटेज लेकिन 60 से थोड़ा सा ऊपर नीचे ऐसे ही रहेगा। अगर आप 14 मई को पैदा हुए हैं तो आपको ये भी सोचना होगा कि आप जो पढ़ाई करते हैं वो शिक्षा आपके कैरियर को कितना संवारेगी, क्योंकि यह वर्ष पूरी तरह से शिक्षा को लेके निगेटिव होने जा रहा है। इसको पॉजिटिव आप ही कर सकते हैं।
व्यापार, मिट्टी, लोहा, वस्त्र आदि के अगर आप व्यवसायी हैं और आप 14 मई को पैदा हुए हैं तो निश्चित रूप से आपका व्यवसाय अच्छा चलेगा। आप अगर व्यवसाय को अपने विदेश से जोड़े हैं तो भी आपका व्यवसाय अच्छा चलेगा। रुपए पैसे को लेकर के अगर आपका व्यवसाय है तो आपका व्यवसाय अच्छा चलेगा। कोई गुप्त धंधा है आपका तो व्यवसाय अच्छा चलेगा। बाकी के लिए संघर्ष करना पड़ेगा। व्यवसायिक दृष्टिकोण से समय बिल्कुल अनुकूल है, लेकिन व्यवसाय में कुछ हो सकता है कि किसी महिला के कारण नुकसान उठाना पड़ जाए। एक दो चीज़ों पर और विशेष ध्यान देना व्यवसाय में। किसी के कहने पर व्यवसायिक मदद ना करिएगा, आपके लिए मुश्किल आएगी। अगर कहीं से भी आपको धन कोई ऑफर करता है तो भी आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। नौकरी प्राइवेट सेक्टर में सही रहेंगे आप, कोई समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर की नौकरी में नई नौकरी भी मिल सकती है, परिवर्तन भी हो सकता है और अच्छा सैलरी बढ़ेगा। बॉस प्रसन्न रहेंगे जो नौकरी चल रही है उसमें भी। सरकारी क्षेत्र में डिमोशन या फिर सस्पेंशन हो सकता है, खास तौर पर जो संवेदनशील पदों पर है उनके लिए बहुत सावधान रहिएगा, कहीं से भी स्थिति ठीक नहीं है। शादीशुदा जीवन आपका उठापटक भरा रहेगा, नो डाउट। कुछ दिन के लिए सेपरेशन भी हो सकता है। अगर चार वर्ष तक कभी विवाह का समय हुआ है और आप चौदह मई को पैदा हुए हैं, सेपरेशन भी कुछ दिन के लिए है। प्रेमी जीवन, प्रेमिका जीवन ठीक रहेगा, उसमें दिक्कत नहीं आएगी, थोड़ा बहुत उठापटक के साथ ज़िंदगी चल जाएगी। बीमारियों के मैटर पर सरदर्द, ब्रेन की दिक्कत, ब्रेन स्ट्रोक, लकवा, पक्षाघात जिसे कहते हैं, पैरालिटिक होना, पैरालिसिस अटैक और स्किन, सांस की दिक्कत, ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम, ये सब आपको परेशान कर सकता है।
प्रयोग क्या करें? तीन किलो काले चने किसी गौशाला में आप दान कर दीजिएगा और तीन पीपल का पौधा कहीं लगा दीजिएगा। एक ही बार करना है, चाहे आज कर दीजिए, चाहे साल भर में, चाहे जब कर दीजिएगा। जब आप कार्यक्रम देखें बस तुरंत कर दीजिएगा। ऐसे लोग जिनकी आज शादी की सालगिरह, ऐसे लोगों के लिए बता देते हैं कि पूरे साल आपका प्यार ताज़ा रहे, इसके लिए क्या प्रयोग करें। शनिवार की शाम सुंदरकांड का पाठ करें और सात्विक रहते हुए किसी कन्या के विवाह में कुछ ठीक-ठाक मदद कर दीजिएगा अपनी क्षमता के अनुसार। बस इतना सा करना है। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबका आपके इस प्यार के लिए। इस वीडियो को आप जितना हो सके साझा करिएगा। आपका कोई दोस्त अगर आज उसकी चौदह मई को शादी की सालगिरह है या आज उसका जन्मदिन है तो इस वीडियो को आप उसके बर्थडे विश के साथ ज़रूर भेजा करिएगा। बहुत शुक्रिया आप सबका प्यार। आइए अब जानते हैं आज का दिव्य किचन पिटारा। अपना धन और वही काम ना आए, है ना कितनी सोचने वाली बात। एक उपाय हम बताते हैं, आपका धन जरूर काम आएगा। नोट करिए, आपकी स्क्रीन पर शहद का प्रयोग करना है। आपकी रसोई से शहद निकालिएगा। एक पीकल पीपल का पत्ता लेकर के उसके चारों कोनों पर सात जगह पर टोटल मिला के शहद टपका दीजिएगा। इसके बाद हर बूंद पर एक एक सिक्का रख दीजिए। सिक्का कनेक्टेड रहे, टच रहे, कोई बात नहीं है। सात सिक्का हो गया, सात बूंद आपका शहद हो गया। अब सिक्के के ऊपर हल्दी पाउडर आपको छिड़कना है और इस पूरे पत्ते को उठा करके पूजा स्थान पर रख के एक घी का दिया जला देना है। आपको जिससे पैसा लेना हो उसका नाम एक कागज़ पर काजल से या किसी भी पेन से लिख करके उसी दिए से इस कागज़ को जला दीजिए और जो राख है वो सिक्कों पर छिड़क दीजिएगा और बस छोड़ दीजिए इसको। एक दो दिन के बाद सिक्का किसी को दान कर दीजिए, पत्ते को कहीं पेड़ ओड़ के नीचे डाल दीजिए। ये प्रयोग आप डेली कर सकते हैं जब तक आपका पैसा वापस ना आ जाए। इस प्रयोग को आप वीकली भी कर सकते हैं अपना पैसा वापस लाने तक। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबकी इस प्यार के लिए। उम्मीद करते हैं कि आप लोग का प्यार यूँ ही हमारे साथ बना रहेगा और आप सब अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा। खुश रहें, स्माइल करते रहें और हंसते रहें। और हाँ, बहुत जल्द फिर से कनाडा के अपॉइंटमेंट शुरू होने वाले हैं। नमस्कार, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।